यह question आपको differentiate करना है, पहले f'x निकालना है, दिन आपका f'1 निकालना है, तो f'x निकालेजिए, फिर चाहे f'1 निकालेजिए, 2 निकालेजिए, 3 निकालेजिए, कुछ भी निकालेजिए, तो differentiate करते हैं, यहाँ पे बहुत सारे आपके पास polynomials है, जिनका product है, ठीक है, अब अ f'x equals to log of this whole thing, that is 1 plus x, 1 plus x square, 1 plus x की पावर 4, और 1 plus x की पावर 8, ठीक है, log जो अगर quantity product में है, तो सारा सारा same log के base पे sum में आ जाएंगी, मतला, log of 1 plus x, यह log की property होती है, ठीक है, तो log की property आप, देख लिजेगा, log of 1 plus x की पावर 4, और plus log of 1 plus x की पावर 8, ठीक है, अब यह काफी जो product में था, आपके पास क्या आ गया है, सम में आ गया है, अब differentiate करना आसान है, तो differentiating with respect to x, differentiating with respect to x, तो d by d x of log of f x equals to d by d x of log of 1 plus x plus d by d x of log of 1 plus x square, plus d by d x of log of 1 plus x की पावर 4, plus d by d x of log of 1 plus x की पावर 8, ठीक है, अब सारे जिगर ध्यान दीजिए, log x का function नहीं है, यह f x का function है, इसका मतलब यह x के respect to differentiate नहीं होगा, क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर, यहाँ chain rule लगाना पड़ेगा, log का differentiation करेंगे, फिर f x का differentiation करेंगे, तो log का differentiation क्या होता है, 1 by, whatever the inside of the log, तो 1 by क्या हो जाएगा, f x, फिर f x का differentiation, और f x का differentiation हम लोग क्या लिखेंगे, f dash x, यह d by dx साफ, f x, क्योंकि आप उसे कुछ नहीं कर सकते हो, यह x symbolic representation से रह जाएगा, ठीक है, यहाँ पर क्या होगा, फिर से log x का function नहीं है, है न, log 1 plus x का function है, तो पहले आप log को differentiate करिए, chain rule लगाना है, और फिर आप 1 plus x को differentiate कर दीजिए, तो log को differentiate करेंगे, तो 1 by 1 plus x हाजाएगा, और 1 plus x का differentiation करेंगे, तो 1 का 0 हो जाएगा, और x का 1 हो जाएगा, तो finally 1 आगया आपका into, फिर यहापे chain rule लगा दीजिए, log का, और उसके बाद 1 plus x square का, तो log का 1 by 1 plus x square, और 1 plus x square का 2x हाजाएगा, similarly आप proceed कर लीजिए, x की power 4, यह 4x हो गया, q, और plus आपका 1 by 1 plus x की power 8, और ही हो जाएगा, 8x की power 7 हो जाएगा, ठीक है, अब यहाँ से fx multiply कर दीजिए, तो जो आपका f dash x हागया, that comes out to be fx times, तो fx times का मतलब fx आपका यह है, ठीक है, यह पुरा रख देते हैं हम लोग, 1 plus x, 1 plus x square times 1 plus x की power 4 and times 1 plus x की power 8, bracket में आपका 1 by 1 plus x plus 2x upon 1 plus x square and plus 4x cube upon 1 plus x की power, कितना है, 4 है, और प्लस 8 x की power 7 upon, कितना हो जाएगा आपका, 1 plus x की power 8, यह तो आपका आगया, f dash x, ठीक है, अब इसको further क्या simplify किया है, अगर हम लोग, lcm लेते हैं या इसको multiply करते हैं, तो एक bracket कर जाएगी और तीन bracket बचेगी, हम लोग इसी तरह छोड़ देते हैं, ठीक है, तो that is your f dash x, second part question का क्या था, f dash 1 निकालना था, तो f dash 1 देख लीजिए, जहाँ जहाँ x है, वहाँ पे आप 1 रख दीजिए, f dash x की expression में, तो आपका f dash 1 जो हो जाएगा, f dash 1, देखिए, यहाँ पे 1 रखोगे, तो 1 plus 1, 2 हो जाएगा, यह 1 का square 1 हो जाएगा, तो फिर से 2 हो जाएगा, 1 की power 4, also 1, तो 1 plus 1, 2 हो जाएगा, और यहाँ भी 2 हो जाएगा, तो 2 into 2 into 2 into 2, 4 brackets हैगा, 2 to the power क्या हो जाएगा आपका, 4 हो जाएगा, ठीक है, into, इस bracket से कितना आने वाला है, 1 upon 2, यह हो जाएगा, 1 by 2, plus 2 into 1, 2, और 2 by 1 plus 1, कितना हो जाएगा, 2, 2 by 2, plus 4 into 1, 4 और नीचे 2 हो जाएगा, 4 by 2, plus कितना हो जाएगा, 8 into 1 upon 2, 8 by 2, तो यह कितना आ गया सब, 8, 4, 12, 13, 2, 15 by 2, तो यह हो जाएगा, 2 की power 4 into 15 by 2, और 2 एक कम हो जाएगा, 3, यह आ गया, 8 into 15, वाठ 120, यह आ गया, 120, मतब F-1 क्या आ गया आपका, 120 आ गया है,